Hello everyone, welcome back to the channel. आज हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर सेवन Triangles की exercise 7A और exercise 7A के क्वेश्चन सेवन तक के पिछली वीडियो में सॉल्व किए थे, तो आज हम लोग करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट से। तो यहाँ पर जो क्वेश्चन एट है ये कह रहा है in a triangle A B C M and N are points on the sides A B and A C respectively such that B M equals to C N. If angle B equals to angle C then so that M N parallel B C. देखो यहाँ क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है। देखो इसको फिगर से समझो कुछ ऐसे, फिर हम समझाएंगे आपको अच्छे से। फिगर को देखोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अब देखो क्वेश्चन जो एट है इसमें कहा गया है कि एबीसी एक ट्रायंगल है। देखो एबीसी ये हमारा ट्रायंगल है। अब इसकी जो एबी साइड है यहाँ पर पॉइंट एम है और जो एसी साइड है वहाँ पर पॉइंट एन है। अब इसको हमने मिला दिया, एम एन हो गया। अब क्वेश्चन ने ये कहा है कि एम एन पैरेलल है बीसी के, ये प्रूफ करके हमें यहाँ पर बताना। क्लियर है इतनी बात। अब हमें देखो गिवन क्या, हमें गिवन है कि जो ये बी एम है ये वाली साइड ये बराबर है एम एन सी के, ठीक है, या फिर बोलो सी एन के। ये दोनों साइड आपस में इक्वल है और एंगल बी और एंगल सी आपस में इक्वल है, ठीक है। और देखो हमेशा एक बात याद रखना, किसी भी ट्रायंगल में अगर दो एंगल अपोजिट एंगल इक्वल होते हैं तो उनकी अपोजिट साइड भी क्या होती है, आपस में इक्वल होते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या हो रहा है, ये जो अपोजिट साइड ये पूरी है ना ए सी और जो ए बी है ना ये भी आपस में इक्वल होंगे। क्यों इक्वल होंगे? क्योंकि एंगल बी बराबर है एंगल सी के। ये क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। तो देखो इसको प्रूफ कैसे करते हैं, तो यहाँ पर आते हैं प्रूफ। यहाँ पर हमें गिवन सबसे पहले है एंगल बी और एंगल सी, ठीक है, ये आपस में क्या है, इक्वल है, क्लियर है। तो हम यहाँ लिखेंगे एंगल बी इक्वल है एंगल सी के, तो इस वजह से जो हमारी ये साइड है ना ए बी, ये, ये भी बराबर हो जाएगी किसके, ए सी के, ठीक है। अब इसका हमें रीज़न भी देना पड़ेगा, तो रीज़न में लिखेंगे side, sides opposite to equal, angles are equal. Clear इतनी बात। तो यहाँ पर देखो हमारे पास जो एंगल बी था वो बराबर था एंगल सी के, गिवन था, इस वजह से जो हमारी साइड ए बी है वो बराबर हो जाएगी ए सी साइड के। क्लियर हो गया इतनी बात। तो जो हमारे पास ए बी साइड है वो बन कैसे रही, जब ए एम को मिला दिया गया है एम बी में, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं A M, A M plus कर दिया हमने यहाँ पर बी एम या फिर एम बी बोलो, एक ही बात है, ठीक है। अब ए सी को भी हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, ए एन प्लस कर दिया हमने यहाँ पर एन सी को, यहाँ पर हमने कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जो हमारे पास एम सी है, सॉरी एन सी है और जो बी एम है, ये क्या है, आपस में इक्वल है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर देखो लिखा है बी एम, क्वेश्चन नहीं कहा है, जो बी एम है वो बराबर है एन सी के या फिर बोलो सी एन के बराबर है, एक बात है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, हमने यहाँ पर लिख दिया ए एम ए एम प्लस यहाँ पर बी एम है ना, बी एम की जगह पे हम एन सी भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हमने एन सी कर दिया। अब जो ये एन सी है प्लस का इक्वल के इस साइड आ जाएगा तो ये माइनस का एन सी हो जाएगा, और यहाँ पर हो गया हमारे पास ए एन। इसको हमने कैंसिल किया तो हमें यहाँ मिलेगा ए एम और मिल जाएगा हमें यहाँ पर ए एन मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ए एन लिख देते हैं, ए एन, और इसे बोल देते हैं ये हमारी पहली इक्वेशन है। क्लियर है। तो A M equals to A N हमें यहाँ पर मिल गया, और यहाँ पर हमें पता है कि जो बी एम है गिवन है, ठीक है, वो बराबर है सी एन के, इसको बोल देते हैं ये हमारी दूसरी इक्वेशन है। अब इन दोनों इक्वेशन को हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड कर देते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे divide, divide equation first by, यहाँ कर दिया हमने सेकंड। क्लियर है। तो यहाँ पर कर दिया हमने ए एम डिवाइड बाई हो गया यहाँ पर बी एम इक्वल्स टू हो जाएगा यहाँ पर ए एन डिवाइड बाई हो गया यहाँ पर सी एन। क्लियर है। अब देखो इसको ध्यान से देखो, यहाँ पर क्या हो रहा है, ए एम ये देखो साइड डिवाइड में किसके, बी एम के, और ये ए एन है ये डिवाइड में किसके, एन सी के। ये कब होता है, जब लगती है थेल्स थ्योरम। अब थेल्स थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होता है कि अगर ये हमारे पास जो साइड है वो आपस में इक्वली रेशियो में डिवाइड है और दूसरी साइड के इक्वल है, ये देखो इक्वली रेशियो में डिवाइड है और दूसरी साइड के इक्वल है, तो उस केस में जो हमारा एम एन होगा ये साइड बराबर हो जाएगी, सॉरी पैरेलल हो जाएगी बी सी के। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास क्या है, एम एन, एम एन ये हमारी पैरेलल हो गई है बी सी के। यहाँ पर लिख दिया by Thales theorem, by Thales theorem. बस इतना ही करके दिखाना था, देखो यही प्रूफ करना था तो हो गया। देखो कितना इजी क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8। तो क्वेश्चन नंबर 8 हमारा कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 में। Question 9, triangle ABC and triangle DBC lie on the same side of BC as shown in figure. From a point P on BC, PQ parallel AB and PR parallel BD are drawn meeting AC at Q and CD at R respectively. Prove that QR parallel AD. तो देखो यहाँ पर जो हमारे पास फिगर है ना, इस फिगर में दो ट्रायंगल बता दिए गए, एक ए बी सी है ये वाला और दूसरा है डी बी सी ये वाला ट्रायंगल, ठीक है। इन दोनों ट्रायंगल की सेम साइड ये है बी सी, ठीक है। आगे क्वेश्चन ने कहा है जो पी है ना, ये पी कहाँ पर बन रहा है, ये बी सी के मिड पॉइंट में बन रहा है, ठीक है। ये जो पॉइंट है पी, ये बी सी साइड में बन रहा है। और क्वेश्चन ने ये कह दिया जो पी क्यू है ये पैरेलल है ए बी के, और जो ये पी आर है ये पैरेलल है बी डी के, ठीक है। और क्वेश्चन ने यहाँ पर पूछा हुआ है, प्रूफ करने के लिए कहा है जो क्यू आर है ना ये पैरेलल है ए डी के, ये प्रूफ करने के लिए क्वेश्चन ने कहा है। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो देखो कैसे प्रूव होगा। तो क्वेश्चन नंबर 9 में हमारे पास गिवन है P Q parallel A B और P R parallel B D given है, और यहाँ पर हमें प्रूफ करना है क्यू आर पैरेलल ए डी में, ठीक है। तो इसके लिए इसको प्रूफ करने के लिए हम लोग यहाँ पर ट्रायंगल लेंगे, यहाँ लिखेंगे प्रूफ।
प्रूफ करेंगे हम लोग और यहाँ पे लेंगे ट्रायंगल, यहाँ लिखा है इन ट्रायंगल सी ए बी, यहाँ क्या कर दिया सी ए बी कर दिया, या फिर ए बी सी बोलो, एक ही बात है, ठीक है। चलो ए बी सी कर देते हैं। ये ए बी सी जो हमारे पास ट्रायंगल दिख रहा है, ये ट्रायंगल ए बी सी है, ठीक है। अब इस ट्रायंगल के अंदर ही तो पी क्यू है और ए बी है, ठीक है। और क्वेश्चन ने यही कहा था कि पी क्यू है वो पैरेलल है ए बी के, तो यहाँ पर लिख दिया हमने P Q parallel A B. अब ये जब P Q parallel A B है तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं सी पी, यहाँ पर लिख दिया सी पी बाई पी बी। अभी बताते हैं ये कैसे लिख रहे हैं, इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास, ओके, ये कर सकते हैं हम लोग C Q by A Q. अब ये कैसे हो रहा है, ये हो रहा है थेल्स थ्योरम से, तो यहाँ लिख दिया बाई थेल्स थ्योरम, ठीक है। देखो यहाँ पर देखो थेल्स थ्योरम लग रही है। थेल्स थ्योरम क्या कहते हैं कि किसी भी ट्रायंगल में, ठीक है, किसी भी ट्रायंगल के दो साइड में मिड पॉइंट से लाइन जा रही है और अगर वो लाइन तीसरी साइड से पैरेलल है तो उस केस में जिस साइड हमारे पास लाइन बन रही है तो वो क्या होगा, इक्वली रेशियो में डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं C P by P B equals to C Q by A Q, ठीक है, ये बात समझ में आ गया। अब इसी तरह हम लोग लेते हैं ये वाला ट्रायंगल बी सी डी ले लेते हैं, तो यहाँ लिखा है in triangle B C D, in triangle okay B C D लिख दिया, ठीक है, कुछ भी लिख दो, बी सी डी लिखो, डी बी सी लिखो या फिर बी डी सी लिखो, कुछ भी कर दो, क्लियर है। तो यहाँ पर हमने लिख लिया इन ट्रायंगल बी डी सी। अब इस ट्रायंगल में जो हमारे पास पी आर है ना, ये किससे पैरेलल है, ये पैरेलल है बी डी के, तो हम लिख सकते हैं P R parallel B D, ये भी हमें गिवन है। तो इस केस में हम लोग लिख सकते हैं जो हमारे पास है सी पी और बाई यहाँ पर कर दिया पी बी, वो बराबर हो जाएगा किसके, सी आर, ठीक है, बाई आर डी। क्यों हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर भी लग जाएगा थेल्स थ्योरम, तो यहाँ लिख दिया बाई थेल्स थ्योरम, ठीक है। तो थेल्स थ्योरम से सी पी बाई पी बी हो जाएगा equals to C R by R D हो जाएगा। अब इसमें एक चीज़ ध्यान दो, ये भी C P by P, P B है, सी पी बाई पी बी है और ये भी सी पी बाई पी बी है। सी पी बाई पी बी ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, इसका मतलब क्या हो रहा है, ये दोनों आपस में क्या है, इक्वल है, ये इसके इक्वल है, ये इसके इक्वल है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है, ये आपस में इक्वल है, क्योंकि ये भी C P by P B है और ये भी सी पी बाई पी बी है, क्लियर है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन, यहाँ कर दिया from equation first and second. तो देखो इसको फर्स्ट मान लेते हैं और इसको हम लोग सेकंड मान लेते हैं, क्लियर है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे C Q by A Q equals to C R by R D. और जब भैया ये आपस में इक्वल हैं तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं जो हमारे पास क्यू आर है, देखो सी क्यू कहाँ पर है, सी क्यू है हमारे पास ये, सी ये है और क्यू ये है, ठीक है, C Q by A Q हो गया और यहाँ पर हमारे पास C R by R Q हो गया। तो देखो ये जो ट्रायंगल है, इस वाई ट्रायंगल को ध्यान से देखो, यहाँ पर ये इसके रेशियो में है, ये इसके रेशियो में है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो ये वाली साइड है ये पैरेलल हो जाएगी ए डी के। तो यहाँ पर लिख सकते हैं क्यू आर पैरेलल हो जाएगा ए डी के, ठीक है, बाई थेल्स थ्योरम, या फिर लिखो by converse of Thales theorem. बस यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 9 का हमारा आंसर। यही हमें प्रूफ करना था, तो देखो हमारा प्रूफ हो गया है ना, कितना सिंपल, बहुत सिंपल है, बस जो भी गिवन है उसी समय सब कुछ कर देना है। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 10 में। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 10 है ये भी बहुत सिंपल क्वेश्चन है, मगर इसको ध्यान से करना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये कह रहा है in the given figure side BC of triangle ABC is bisected at D and O is any point on AD. अब आगे कह रहा है BO and CO produce meet AC and AB at E and F respectively and AD is produced to X so that D is the mid point of OX. Prove that AO ratio AX equals to AF ratio AB and so that EF parallel BC. तो सिंपल से ये समझो हमें यहाँ पर प्रूफ क्या करना है, हमें AO ratio AX मतलब ये समझो AO upon AX equals to proof करना है AF upon AB, और साथ में हमें ये बताना है ई एफ पैरेलल है बी सी के, ठीक है। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन ने कह दिया है कि भैया ए बी सी ये क्या है, हमारे पास एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल में जो डी है ना, जो बी सी साइड है, इस बी सी साइड में डी हमारा मिड पॉइंट है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो ये बी डी है ये बराबर हो जाएगा डी सी के, ठीक है। और साथ में यहाँ पर हमारे पास जो ए है ना, सॉरी ये क्या है, ओ डी एक्स है, तो यहाँ पर क्वेश्चन ने कहा है डी जो है ना ये इसका मिड पॉइंट है ओ एक्स का, तो ओ डी इक्वल्स टू हो जाएगा डी एक्स। चलो अभी इसको हम लोग करेंगे तब ज़्यादा इसे समझ में आएगा। तो देखो इस क्वेश्चन में हमें गिवन था D is a mid point of B C, जो भी गिवन है वो हमने लिख लिया। देखो डी अगर मिड पॉइंट है बी सी का तो डी भी हमारा बराबर हो जाएगा बी सी के, और डी हमारा मिड पॉइंट है ओ एक्स का तो ओ डी बराबर हो जाएगा डी एक्स के, ये गिवन है। हमें प्रूफ करना है A O A X, A O ratio A X. तो ए ओ कहाँ है पहले ये देखो, ये ए ओ है, ठीक है, और ये रेशियो में क्या हो जाएगा ए एक्स के, इसके ये प्रूफ करना है इक्वल्स टू किसके, A F ratio A B के, ये, ठीक है, मतलब ये रेशियो में इक्वल्स टू ये रेशियो में, ये हमें प्रूफ करना है। तो अगर हमें ये प्रूफ करना है तो कुछ ना कुछ करके हमें इसी को लेके चलना है। अब कैसे करना है उसको देखो, देखो ये जो पूरी ट्रायंगल एक्सरसाइज है ना, इस एक्सरसाइज को ना जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा आपको समझ में आएगी, ठीक है। तो बहुत से हमें Instagram में मैसेज आ रहे हैं कि सर समझ में नहीं आ रहा है क्या करें, तो भाई देखो सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ यही है कि भैया जितनी प्रैक्टिस कर ले जाओगे उतना ही अच्छा रहेगा, क्लियर है। तो चलो इसको प्रूफ करते हैं। तो यहाँ पर ना सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पर देखो हम लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे, यहाँ पर क्या करेंगे, ए सॉरी यहाँ करेंगे बी एक्स को मिला देंगे और एक्स सी को यहाँ पर मिला देंगे। तो देखो यहाँ पर हमने लिखा join B X and C X, ठीक है, बी एक्स और हमने सी एक्स को मिला दिया। अब बी एक्स और सी एक्स को जब हमने मिलाया तो इसको ज़रा ध्यान से देखो, इसको यहाँ पर भी थोड़ा ध्यान से देखो, ये और ये, ये कैसा दिख रहा है, ये एक क्वाड्रिलेटरल की तरह दिखने लगा है ना। देखो बी ओ सी एक्स को ध्यान से देखो तो क्या दिखने लगा, ये क्वाड्रिलेटरल हमें दिखने लगा। अब चलो इसकी बात आगे करेंगे। जब हमने बी एक्स और सी एक्स को ज्वाइन किया, ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ पर क्या गिवन था, देखो यहाँ पर हमें क्वेश्चन में गिवन था कि जो हमारे पास ओ डी है या फिर बोलो डी ओ है वो बराबर है डी एक्स के, ठीक है, ये इसके इक्वल है क्योंकि ये हमारा क्या मिड पॉइंट है। और इसी तरह हमारे पास बी डी, यहाँ पर जो बी डी है ये भी बराबर है डी सी के, ठीक है। अब आते हैं जो हमने कंस्ट्रक्ट किया है, ज्वाइन किया हुआ है। यहाँ पर हमने देखा कि ये हमारा क्या दिख रहा है, एक क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है। और देखो क्वाड्रिलेटरल की खास बात क्या होती है कि इसके जो अपोजिट साइड होते हैं वो पैरेलल होते हैं, मतलब ये इसके पैरेलल हो जाएगा और ये इसके पैरेलल हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं the diagonal, the diagonal, the diagonal O X and B C of quadrilateral, यहाँ लिखा B O C X bisect each other, each other, ठीक है, क्लियर इतनी बात। अब देखो ये हमारे पास क्या है, बी ओ सी एक्स हमारा क्वाड्रिलेटरल हो गया, तो इसकी वजह से यहाँ लिखेंगे therefore, therefore B O C X is a parallelogram, parallelogram, clear है। हमारा बी ओ एक्स क्या हो गया, पैरेललोग्राम हो गया। तो हम लोग कह सकते हैं जो हमारे पास सी एक्स है ये पैरेलल हो जाएगा किसके, बी ओ के। अब यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना, यहाँ पे लिखा हमने सी एक्स पैरेलल कर दिया हमने बी ओ के, ठीक है, और साथ में एंड यहाँ पे लिखा, और हमने यहाँ लिखा बी एक्स, यहाँ लिख दिया हमने बी एक्स, ये पैरेलल हो गया ओ सी के, पैरेलल हो गया ओ सी के। अब ध्यान दो कि जो हमारे पास एक्स सी है या फिर बोलो सी एक्स है, ये पैरेलल है ओ बी के, और ये जो ओ बी लाइन है ये पूरी कहाँ तक गई है, ई तक गई है। तो हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि जो हमारे पास सी एक्स है ये बी ई की भी पैरेलल है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया सी एक्स पैरेलल हो जाएगा बी ई के, ठीक है। और साथ में इसी तरह यहाँ पर हमारे पास जो बी एक्स है ये पैरेलल किसके है, ओ सी के। ओ सी हमारे पास कहाँ है, ये ओ सी है। अब ये ओ सी के पैरेलल है तो ये पैरेलल हो जाएगा सी एफ के भी, यहाँ पर लिख दिया हमने सी एफ। क्लियर इतनी बात। अब देखो ध्यान से, अब ये हमारे पास जो सी एक्स है ये पैरेलल है बी एक्स के, इस पूरे के पैरेलल है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो ये सी एक्स है ये पैरेलल किसके भी हो सकता है, ओ ई के भी पैरेलल हो सकता है। तो यहाँ पर लिखा हमने सी एक्स पैरेलल ओ ई। और इसी तरह हम लोग ये भी लिख सकते हैं कि जो हमारे पास बी एक्स है ये पैरेलल सी एफ के है, इस पूरे के है। ये देखो ये बी एक्स है, ये पैरेलल इस पूरे के, तो इसका मतलब क्या होगा कि ये ओ एफ के भी पैरेलल होगा। यहाँ लिख दिया हमने ओ एफ, बस इतना करना है। ये चीज़ समझ में आ गई। अब इसके आगे देखो यहाँ पर सी एक्स पैरेलल ओ ई कर दिया और हमने B x parallel O F कर दिया। तो इसके आगे हम लोग यहाँ पर लेंगे ट्रायंगल, कौन सा, अब हम ट्रायंगल सिंपल से यहाँ ले लेंगे A B X, A B X triangle लेंगे। अब क्यों लेने वाले हैं, क्योंकि देखो अभी हमने ये ओ एफ को पैरेलल कर दिया है, इसके पैरेलल कर दिया, तो इस ट्रायंगल को हम लोग लेंगे और यहाँ पर यूज़ कर देंगे थेल्स थ्योरम। तो उससे क्या होगा कि हमारे पास जो ए एफ है ना, ये वाली साइड ओके और ये वाली साइड आपस में इक्वल हो जाएगी। देखो कैसे, यहाँ पे लिखा है in triangle, in triangle A B X, in triangle A B S, और यहाँ पर हम लोग लिख देंगे ए ओ, हमारे पास क्या है ए ओ ये साइड, और डिवाइड में हम लिख देंगे ए एक्स बराबर हो जाएगा किसके, यहाँ पर कर दिया हमने A F divide by A B के, और इसको बोल देंगे बाई थेल्स, थेल्स थ्योरम, ठीक है। अब यहाँ पर ये इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारे पास जो, अ, एफ ओ है, ठीक है, या फिर बोलो जो बी एक्स है वो पैरेलल है ओ एफ के, ठीक है। देखो फिर से देख लो इसे, ये जो ट्रायंगल है ए बी एक्स वाला, ठीक है, इसमें जो ओ एक्स है ये, ये पैरेलल हो रहा है इसके, तो हम लोग यहाँ पर लगा सकते हैं थेल्स थ्योरम जो कि हमने लगा दिया। इसको अब हम लोग बोलेंगे पहले इक्वेशन। अब इसी तरह हमारे पास जो ओ एक्स है, सॉरी एक्स सी है, ठीक है, ये किसके पैरेलल हो जाएगा, ये हमारा पैरेलल हो रहा है ओ ई के। देखो एक्स सी बोलो या सी एक्स बोलो, ये पैरेलल है ओ ई के, तो देखो ये इसके पैरेलल हो रहा है। तो अब हम लोग इस वाले ट्रायंगल में हम लोग यूज़ कर देंगे थेल्स थ्योरम। तो यहाँ लिखेंगे in triangle, in triangle A X C, ठीक है, यहाँ लिख दिया in triangle A X C O E parallel कर दिया हमने एक्स सी के, ठीक है। और देखो ये तो है ही, यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो हमारे पास है ए ओ डिवाइड में कर दिया हमने ए एक्स इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास ए ई बाई, और यहाँ पर हो जाएगा ए सी। यहाँ पर फिर से लिखेंगे by Thales theorem, Thales theorem, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ नोटिस करो कि ये भी O X by A X ये भी इसके इक्वल है, और A O by A X ये भी इसके इक्वल है, मतलब ये दोनों सेम है। अब ये दोनों सेम है तो भैया ये दोनों भी आपस में क्या होंगे, इक्वल हो जाएंगे। क्लियर है। तो यहाँ पर हम नेक्स्ट पेज लेते हैं।
और बाकी काम उसमें ही करते हैं। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं, इसको बोल देंगे ये दूसरी इक्वेशन है, यहाँ लिखा from from first and second. तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास A F by A B equals to हो जाएगा ए ई बाई हो गया हमारे पास ए सी। अब एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दिया आपने, यहाँ पर हमें प्रूफ क्या करना था, हमें प्रूफ करना था A O ratio A X, ratio बोलो या फिर इसे डिवाइड में भी कर सकते हो। और यहाँ पर क्या A F divide by A B, ये हमें प्रूफ करना था। तो ये तो हमने पहले ही इक्वेशन में यहाँ पर प्रूफ कर दिया, ठीक है। अब देखो ये तो हमने प्रूफ कर दिया, अब हमें प्रूफ क्या करना है, हमें प्रूफ करना है C F parallel B C. अब देखो सी एफ है कहाँ पर, सी एफ हमारे पास ये है, सी ये है, एफ ये, ठीक है। ये जो सी एफ है ये पूरा पैरेलल होगा किसके, सॉरी सी एफ नहीं है, ई एफ है, गलती से बोल दिया सी एफ। यहाँ पर है ई एफ, ई एफ ये है, ठीक है। अब ये ई एफ पैरेलल होगा हमारे बी सी के, इसके पैरेलल, ये हमें प्रूफ करना है। तो इसके लिए हमें यहाँ पर लेना पड़ेगा ट्रायंगल ए बी सी। तो यहाँ पर लिखा हमने, इस पेज में लिख देते हैं। देखो ये तो हमने प्रूफ कर दिया, और यहाँ पर हम लिखेंगे देखो ए एफ, अभी हमारे पास क्या आया, ए एफ आया, ठीक है। अभी दिखाते हैं सब कुछ, अब कुछ करना ही नहीं पड़ेगा। अभी देखो ए एफ आया हमारे पास, ये डिवाइड में किसका है, ए बी के, ठीक है। और यहाँ पर क्या ए ई है, ये ये किसके डिवाइड में, ए सी के। ये कब होता है, जब थेल्स थ्योरम होती है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं A E, sorry okay, E F parallel B C by by applying, या फिर बोलो by converse of Thales theorem, converse of Thales theorem, ठीक है। बस इतना ही करके दिखाना था और यही हो गया क्वेश्चन नंबर टेन का सोल्यूशन। I hope आपको समझ में आ, आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया तो कमेंट करके ज़रूर बताओ, वीडियो को लाइक करो और शेयर करो। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो में यहीं तक रखेंगे, बाकी के जो क्वेश्चन है वो करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।